munmun Dutta, जी हाँ, वही मुनमुन दत्ता जो सालों से चल रहे टीवी शो Taarak Mehta Ka Ooltah Chashmah में बबीता जी का किरदार निभाती हैं। दरअसल मुनमुन दत्ता ने हाल ही में एक वीडियो शेयर किया था, जिस वीडियो में उन्होंने जाति सूचक शब्दों का इस्तेमाल किया, जिस पर खासा बवाल हो रहा है।
की तरह लगा दिया because मैं यूट्यूब में आने वाली हूँ और मैं अच्छा दिखना चाहती हूँ, भंगी की तरह नहीं दिखना चाहती हूँ। So yeah that's about it. चलो चलो शुरू करते हैं इस व्लॉग को अभी। Before it gets too hot I just
Samalkha में भी अखिल वाल्मीकि महापंचायत व दलित अधिकार मंच की ओर से कलाकार मुनमुन दत्ता के खिलाफ SC/ST act के तहत मुकदमा दर्ज करवाने के बारे में मांग पत्र सौंपा गया। उन्होंने बताया कि अभिनेत्री मुनमुन दत्ता ने इंस्टाग्राम पर जारी एक कथित वीडियो में कहा कि उन्हें यूट्यूब पर वीडियो डालनी है जिसमें वह अच्छा दिखना चाहती हैं और एक जाति विशेष का नाम लेते हुए कहा कि वह उन जैसा नहीं दिखना चाहती, जिससे अनुसूचित जाति समाज की भावनाओं को आहत पहुंची है, जिसके चलते उन्होंने शिकायत देकर अभिनेत्री के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराने की मांग की है।
मामला ये है कि <clears throat> एक टेलीविज़न धारावाहिक की कलाकार है मुनमुन दत्ता, और वो जो है कोई ब्लॉग शुरू करना चाहती है, कोई यूट्यूब चैनल अपना शुरू करना चाहती है। उस यूट्यूब चैनल के प्रचार प्रसार के लिए और ख़ास तौर पे अपने मेकअप को लेकर के, अपने दिखावे को लेकर के, वो अपनी चमक दमक को लेकर के जो है कुछ बोल रही थी, और वो ये भूल गई कि वो बोल क्या रही है। इस तरह से तो लगता है कि ये शायद स्वयं भी इसको यूं आभास नहीं है कि तुम क्या बोल रही हो। ऐसे महिलाओं को लेकर के, दलितों को लेकर के, कमज़ोर तबकों को लेकर के इस तरह का मन में रखना और ऐसी अभद्र टिप्पणी करना जिसको किसी भी सूरत में संवैधानिक रूप से सही नहीं ठहराया जा सकता, कहीं भी इस तरह की टिप्पणी को बर्दाश्त नहीं किया जाता। जो उन्होंने टिप्पणी की है, इस टिप्पणी से अनुसूचित जाति के समाज को ही नहीं बल्कि तमाम प्रगतिशील विचार रखने वाले जनता के हिस्से को, लोगों को, महिलाओं को, दलितों को, मजदूरों को इस बात से ठेस पहुंची है।
ये पिछले दिनों हमारा जो टीवी सीरियल में एक जो Taarak Mehta Ka Ooltah Chashmah एक सीरियल है, उसमें munmun dutta एक कलाकार है, उसने किसी बात को लेकर ये कहा कि मैं भंगी जैसी नहीं दिखना चाहती। देखिए, हमारा जो संगठन है उसकी भावना को चोट पहुंची है। उन्होंने सरेआम गैर संवैधानिक भाषा का प्रयोग किया है। छुआछात की जो खात्मे की जो संविधान ने बात की है, उसने दोबारा फिर वो बात दोहराई है। देखिए, ऐसे जो कलाकार हैं उन कलाकारों के खिलाफ हमारा जो संगठन है वो चाहता है कि भी SC ST act के तहत मुकदमा दर्ज हो और उसको तत्काल प्रभाव से गिरफ्तार हो।
समालखा से City Tehelka के लिए रतनलाल की रिपोर्ट।